आजकल की PD के स्कूली बच्चे भी शराब और ड्रक्स का इस्तेमाल करने लगे हैं। इन चीजों से उन्हें कैसे बचाय जा सकता है। जानते हैं सद्गुरू से। नाग अश्विन सद्गुरू से कहते हैं सद्गुरू। मैं अपनी PD इस युवा PD में शराब की सेवन और लद की सचाय जानना चाहता हूँ। बहुत छोटे बच्चे स्कूली बच्चे पलायन बच निकलना के एक तरीके के तोर पर नशिले पदार्थों का इस्तिमाल करना कर रहे हैं यह बहुत डरावना और खतरनाक दिखता है मैं जानना चाहता हूँ कि आपकी खयाल से बच्चे इसका सेवन क्यों कर रहे हैं और लोगों को इससे निकालने का बहतरिन तरीका अधिक जेविक तरीका क्या है सद्गुरू कहते हैं नमस्कारम नाग मुझे आपका और अगर आपको पता ना हो नाग का विश भी एक नशा है अगर उसे एक खास तरह से इस्तिमाल किया जाए समाज में नशे की जरूरत बढ़ने की कई वज़ा है एक मुल्बूत चीज ये है कि लोग अब अपने जीवन जीने के लिए संगर्श नहीं कर रहे हैं इसलिए उन्हें दिल्चस्पी जगाने और किसी चीज में जुनून से जुडने के लिए कुछ और चाहिए अगर ऐसा नहीं होता तो उस समाज में सुख और नशे की जरूरत स्वाभाविक रूप से बढ़ जाएगी इसलिए ये बहुत जरूरी है कि चाहे मादापिता अमीर हो मगर बच्चों को एक निश्चित उम्र तक संपन्नता का अनुभव नहीं होना चाहिए इस संस्कृती में राजा भी अपने बच्चों को गुरुकुल भेजते थे जहां वे दूसरे बच्चों के साथ पढ़ते थे और जहां हर कोई बहुत मुलभूत जरूरतों के साथ रहता था क्योंकि किसी के जीवन में दौलत आने से पहले अनुशासन और भागेदारी तथा जीवन के साथ जुडाव की जरूरी भावना आने चाहिए वरना दौलत एक बोज बन जाएगी जिसे आपको अपने सिर पर ढोना पड़ेगा इस पीडिय के साथ यही हो रहा है एक और वज़ा यह है कि इन दिनों काफी हद तक मातापिता दोनों नोकरी कर रहे है शुरुवाती उम्र में बच्चों को जो ध्यान देना चाहिए वह उसे नहीं मिल पा रहा है इसलिए स्वाभाविक रूप से बच्चों का ध्यान भटक रहा है वे परियाप्त शारिडिक गतिविदी भी नहीं करते जब आप अपने शरीर की फिटनेस का आनन नहीं लेते तो आपको नशे में ही आनन्द आएगा अगर आप अपने सिस्टम की जीवन्तता और उर्जा का आनन्द नहीं लेते तो नशा ही अकेला तरीका रह जाता है और अब ड्रक्स सिर्फ नशा नहीं रह गया है वे कुछ घंटों के लिए जीवन्त भी महसुस कराती है इसलिए या पीडी विशाल स्तर पर उस और बढ़ रही है इस पीडी के इन ड्रक्स की और बढ़ने की एक और एहम वज़ा ये है कि उन्हें स्वर्ग के जो सपने दिखाए गए थे वे डह रहे है शायद वे अब भी इसे बहुत साफ तोर पर व्यक्त नहीं कर पा रहे है उनके पास ये कहने की स्पष्टता या साहस नहीं है मगर लंबे समय से हमने लोगों को ये कहकर काबु में रखा है कि इन सब चीजों से दूर रहने पर स्वर्ग में आपको बड़ी मात्रा में ये चीजे मिलेगी अब स्वर्ग डह रहे है इसलिए वे यही पीने की कोशिश कर रहे है इस तरह इसके कई पहलू है मुल्बुत रूप से एक इनसान के लिए अपना जीवन बचाने के लिए शारिरिक संकर्ष करने की जरूरत नहीं रहे गई है यही नशे की जरूरत को बढ़ाता है इसके समाधान क्या है यह बहुत बहुत महतुपुर्ण बात है कि आप अपने बढ़ते बच्चों को खेलो की और और दूसरी कार्य कलाओ के लिए प्रेरित करें जो उन्हें प्रकृती से जोड़ती है जैसे ट्रेकिंग, पहाड की चड़ाई, तैरा की कोई तीवर क्रिया और साथी प्रकृती के साथ जोड़ाओ कला, संगीत, किसे न किसी चीज को लेकर उन्हें दिवान की पैदा करनी होगी उन्हें अपनी बुद्धी, अपनी भावना, अपनी चेतनवा के सुखो को जानना सिखना होगा जब व्यक्ति मन के सुखो, अपनी बुद्धी की तिक्षनता के सुखो, भावनावो के सुखो, अपनी चेतनता के सुखो का आनन्द लेने लगता है, तो शरीर के सुखो में डूबना स्वाभाविक रूप से बहुत ही कम हो इसलिए ये बहुत जरूरी है कि बच्चे कई तरह के क्रिया कलाप काम करे और बहुत सी चीजों में जोश के साथ भागिदारी रखे, ये शराब और ड्रक्स की जरूरत को कम कर देगा, मगर हमें ये समझना होगा, आजकर इसकी तगड़ी मार्केटिंग है, और माफ किजेगा, फिल्म में इसका प्रचार कर रही है, हर जगह उसे इस तरह दिखाया जाता है, मानो वह एक सामाजिक चीज हो, जब तक आप पीते नहीं, आप बेकार है, लोग मुझसे पुछते है, सद्गुरु आप पीते है, मैं कहता हूँ, हाँ, मैं पानी भीता हूँ, वे मुझे ऐसे देखते है, मानो मैं कोई विचित्र प्रानी हूँ, सिर्फ पानी, हाँ, सबसे शांदार चीज जो आप पी सकते है, वह है पानी, क्योंकि यह शरीर पानी से बना है, शराब से नहीं, इस शरीर का सतर फीसदी पानी है, निस्चित रूप से शराब नहीं, मगर सबसे बढ़ कर, मेरा मामला अलग है, क्योंकि मैंने अपने सिस्टम के भीतर खोज लिया है, कि यह सबसे बड़ी केमिकल फैक्टरी है, अगर आप नशा करना चाहते हैं, तो आप उसे अपने अंदर से पैदा कर सकते हैं, ऐसा नशा जो आपको, एक साथ नशे में और बहुत जाकरुक बनाता है, हमें अपने बच्चों और युवाओं को इस नशे के बार में बताना चाहिए, इसलिए हम योग की तकनिक को हर किसी के जीवन में लाने की कोशिश में चुटे हैं, अगर आप अपने अंदर कुछ खास अवस्थाओं में चले जाए, तो ऐसे नशे का पता चलेगा, जैसा कभी किसी ड्रग या शराप से नहीं हो सकता, साथ ही आप पूरी तरह जागरुग भी रहेंगे और यह आपकी सेहत और खुशाली के लिए चमतकार कर सकता है, अब समय है कि हम तकनिकी रूप से अधिक बहतर तरीके से चीजों को करना सीख है कि लोग अपने अंदर की और मुड कर जीवन के सरवोच्चो सुखो को जान पाए, हमें अपने युवाव को इसका अनुभव कराना चाहिए, जब तक उन्हें विकल्प नहीं देंगे, वे वापस बोतल की तरफ जाएंगे, गोलियों की तरफ जाएंगे, फिलाल सेहत के लिए आपको रसायनों की जरुरत पढ़ रही है, शांती के लिए आपको रसायनों की जरुरत पढ़ रही है, खोशी के लिए रसायनों की जरुरत पढ़ रही है, अपने अंदर किसी चीज के अनुभव के लिए आपको रसायनों की मदद चाहिए होती है, आपको समझना च इस्तेमाल शुरू कर देते हैं तो जो अगली पीडी हम पैदा करेंगे वह कई रुपों में हमसे कम तर यानि की घटिया होगी यह मानव जाती के प्रती अपराद है हम सबको इस बारे में जागरुक होना चाहिए और वह करना चाहिए जिसकी जरुरत है धन्यवाद करना चाहिए . झाल झाल